इस खास शरबत की खास बात यह है कि ये हेल्दी होने के साथ साथ सिर्फ़ दो मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। और इस शरबत का मैं आपको प्रीमिक्स भी बताऊँगी, जिसे बनाकर आप छह महीने तक स्टोर कर सकते हैं और जब चाहें फटाफट से दो मिनट में इस शरबत को रेडी कर लें। आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। इस स्पेशल शरबत को बनाने के लिए सबसे पहले मिक्सी जार में एक कप भरकर चीनी लेंगे। अगर आप मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो चीनी की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट इसमें डालेंगे one third cup custard powder. वैसे इसमें बहुत सारे फ्लेवर आने लगे हैं, लेकिन मैंने ये वनीला फ्लेवर का custard powder लिया है। अब इसमें एक चौथाई कप बादाम, एक चौथाई कप काजू, एक चौथाई कप पिस्ता और अच्छे से फ्लेवर के लिए इसमें 10 से 12 हरी इलायची डालेंगे। इलायची को छिलने की ज़रूरत नहीं है, साबुत ऐसे ही डाल दें। फ्रेंड्स, ये कोई ऐसी वैसी ड्रिंक या शरबत नहीं है, एक बहुत ही हेल्दी, टेस्टी, refreshing drink है। अब मिक्सी जार का ढक्कन लगाकर इन सभी चीज़ों को एकदम अच्छे से पीस लें। आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे से पिस गया है और दो मिनट से भी कम समय में हमने ये प्रीमिक्स बनाकर तैयार कर लिया है। इस प्रीमिक्स को आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर लें, फिर इसमें थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दें। वैसे तो कटे हुए ड्राई फ्रूट्स ऐड करना पूरी तरह ऑप्शनल है, पर कटे हुए ड्राई फ्रूट्स के छोटे छोटे टुकड़े जब इस ड्रिंक के साथ मुँह में आते हैं तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। पर्सनली मुझे तो बहुत पसंद है। और इसमें थोड़ा सा केसर भी डाल देंगे, क्योंकि केसर से दूध का कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। अब कंटेनर का ढक्कन लगाकर आप इसे इस तरह से चार महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं और आपको इसे फ्रिज में रखने की भी ज़रूरत नहीं है, बाहर ऐसे ही रहने दें। अब आपको यूज़ कैसे करना है आप ये देखिए, एक कटोरी या बाउल लेंगे और जितने ग्लास आपको दूध बनाना है उतने ही चम्मच भर कर ये प्रीमिक्स लेंगे। मैं तीन ग्लास बना रही हूँ तो मैं तीन चम्मच यानी तीन टेबल स्पून भर कर ये प्रीमिक्स ले रही हूँ। अब इसमें आधा कप पानी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब एक पतीले में दूध लेंगे। दूध आप कोई सा भी ले सकते हैं। गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और दूध को अच्छे से गर्म कर लेंगे। दूध को बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ़ अच्छे से गर्म करना है। आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि ये रेसिपी और वीडियो आपको जैसा भी लगे, अच्छा लगे या ना लगे, पर मुझे कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। और जैसे ही दूध में बॉयल आ जाए, अच्छे से गर्म हो जाए, बस इसी स्टेज पर हमने जो प्रीमिक्स घोल कर रखा था वो इस दूध में डाल देंगे। करछी से दूध में मिक्स करेंगे और क्योंकि इसमें काजू, पिस्ता, कस्टर्ड वगैरह है तो ये बहुत ही जल्दी से गाढ़ा हो जाएगा और बहुत ही जल्दी इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। बस इसे आपको दो मिनट ही पकाना है, ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, क्योंकि जैसे ही ये ठंडा होगा ये अपने आप ही गाढ़ा हो जाएगा। और हम ये शरबत बना रहे हैं तो जो शरबत की कंसिस्टेंसी होती है वो पतली ही होती है। अगर आपके बच्चे स्कूल जाते हैं या आप ऑफ़िस जाते हैं तो आप सुबह सुबह दो मिनट में इस दूध को बनाकर फ्रिज में रख दीजिए और जब आप ऑफिस से घर वापस आए थके आ रहे या फिर बच्चे स्कूल से आए थके आ रहे, तो उन्हें ये ठंडा ठंडा दूध पिलाइए या खुद पीजिए। सच में आपको बहुत एनर्जेटिक लगेगा, बहुत मजा आएगा ये दूध पीने में। गैस का फ्लेम बंद कर दें और जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए इसे फ्रिज में रख दें पूरी तरह से ठंडा होने के लिए। ये देखिए ठंडा होते ही इसमें कितनी मोटी मलाई आ गई है। इसे करछी से अच्छे से चला दें, मिक्स कर दें और फिर मलाई जो है वो दूध की कंसिस्टेंसी में आ जाएगी। फिर थोड़े से रोज पेटल्स डाल दें। अगर रोज पेटल्स ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं। आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि ये रेसिपी और वीडियो आपको जैसा भी लगे मुझे कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। सर्विंग ग्लास में आइस क्यूब्स डालेंगे। भाई इसे डालना तो बनता है ताकि ठंडी ठंडी फीलिंग आए। फिर इसमें गुलकंद ऐड करें क्योंकि इस दूध में गुलकंद का टेस्ट बहुत ही ज्यादा अच्छा आता है। लेकिन अगर आप गुलकंद नहीं पसंद करते हैं या नहीं डालना चाहते हैं, आपके पास नहीं अवेलेबल है, तो कोई बात नहीं, आप इसे स्किप कर सकते हैं। कटे हुए ड्राई फ्रूट्स केसर से गार्निश करके इसमें पाँच से छह बूंद गुलाब जल की ऐड करें। गुलाब जल से शरबत का टेस्ट और खुशबू बहुत ही ज्यादा बढ़ जाता है। और इस गर्मी ये टेस्टी हेल्दी ठंडा ठंडा शरबत खुद भी पिएं और घर आए मेहमानों को भी पिलाएं।